अगले खबर आ रहे भिंड से जहां लोकायुक्त पुलिस ने अटेर विधान सबाग छेत्र के भुजपुरा हलके के पटवारी को रुस्त लेते हुए रंगे हातों दबोचा पटवारी फरियादी से प्लाट के नामांतरन किये जाने को लेकर 2 लाग की बड़ी रकम माग रहा था इसके बाद फरियादी ने पिछले दिनों पहले लोकायुक्त में सिकायत की थी लोकाई युक्त पुलिस के बिछाय जाल में पटवारी 50 अचार की रिस्वत लेते हुए रंगे हाथो पकड़ा रोकाई युक्त पुलिस के मुताबिक चंदनपुरा अटेर रोट पर रहने वाले अजजयन ने अपने नानस सुर के नाम का प्लाट का नामांत्रण किये जाने को लेकर आवेदन किया था ये प्लाट भिंड सहर से सटे भुझपूर मौजे में था मौजा करमांग 22 जो की अटेर विधान सभा में आता है इस हलके का पटवारी मेवा राम सर्माल लंबे समय से प्लाट का नामांत्रण किये जाने को लेकर आवेदक के चकर कटवा रहा था पटवारी नामांत्रण कराय जाने के एवरेज में दो लाग की रिस्वत माग रहा था जब फर्यादी और पटवारी की बीच बात चीत हुई तो सौदा एक लाग शालिस अजार में तैह हुआ पटवारी इससे कम लेने के रिए तयार नहीं हुआ चुकि पटवारी द्वारा प्लोट नामांत्रण को लेकर बड़ी राजी रिस्वत में मागी जा रही थी भिंड में लोका युक्तित टीम ने रिस्वत खोरपटवारी धराप प्लाट के नामांदरण की रिस्वत मागी थी 2 लाग 1 लाग 40 अजार में सौधा तै हुआ 50 अजान लेते पकड़ा गया दवांट रखी थी सर पैसे की पहले 2 लाग रिपर मागी थे पर आप में क्या क्या काम था नाना का प्लाट कर दागला खाजी होना था इसमें आविदक आजय जैन्त हैं जिन्होंने लोकाइट कर रहे हैं मैं शिकायत की थी सत्रादस को उसके एवज में हम लोगों ने उसका सत्यापन कराया जब सत्यापन सही पाया गया उस पर ये इसमें जो पटवारी हैं मेवा राम सर्मा जो पटवारी हलका नंबर ये जो अपना भुजपुरा है उसके पटवारी हैं, उनके द्वारे इनसे दो लाग रुपए नामंतर के लिए लिए जा रहेते हैं फर्यादी का ये जहना था जो आज़ा जैंत है फर्यादी की उनके नाना की नाना ससुर है राजा राम जाटव जिनके नाम से रईष्ट्री एक साल पहले हुई थी उस रईष्ट्री का नामंतर कराना था क्योंकि वो एवल नहीं तो इनके ही और उनकी जो पत्नी है अजय जैंत की उनको उन्होंने गोद लेके रखा हुआ है उसके लिए वो दो लाग रुपए की मिवाराम सर्मा जमीन एक प्लॉट है इसमें दो लोगों का कपजा है इसके लिए अगर आपके नाम से हम करा देंगे तो आपसे दो लाग रुपए लेंगे नामंतर के और कपजा भी दिला देंगे इस तरीके का उनका डिमांग तो दो लाग के कीती लिए फाइनल जो बात हुई एक चालि